Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, new academic year 2020-21 जो फर्स्ट july 2020 से स्टार्ट होना था, गवर्नमेंट ने इसको बढ़ाकर फर्स्ट september 2020 कर दिया है और लॉकडाउन को भी 17 मई 2020 तक बढ़ा दिया है। इन दोनों के एक्सटेंड होने से काफ़ी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज्ड हैं कि NEET 2020 की एग्जाम कब होगी। कल से काफ़ी कमेंट्स इस प्रकार से आ रहे हैं कि सर आप इतना बताइए कि आपके हिसाब से NEET 2020 कब तक हो सकती है। तो दोस्तों, वैसे तो इसका जवाब मैं तीन वीक पहले एक वीडियो में दे चुका हूं और इस वीडियो में मैंने बताया था कि NEET 2020 का एग्जाम जुलाई या फिर अगस्त में हो सकता है। उस समय काफ़ी सारे स्टूडेंट को लगा कि ये जुलाई अगस्त बहुत दूर है, इतना समय नहीं लग सकता। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि समय तो काफ़ी स्पीड में चलता है, कब निकल जाता है पता ही नहीं लगता है। आप और हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि नीट की एग्जाम नेशनल लेवल एग्जाम है, जब पूरे देश में सामान्य स्थिति होगी तभी ये कंडक्ट करवाया जा सकता है। और मेरे हिसाब से अभी इस सिचुएशन को देखते हुए ऐसा महसूस होता है कि इसको 30 जून तक सामान्य स्थिति में आने की हम आशा करते हैं कि इतना टाइम तो लगेगा ही, क्योंकि अगर 75% लोकेशन में भी सामान्य स्थिति हो जाती है तो भी ये एग्जाम का रिस्क नहीं लिया जा सकता है। तो दोस्तों, ये एग्जाम 15 जुलाई से पहले नहीं हो सकता है और अगर सिचुएशन को सामान्य होने में थोड़ा समय और लगा तो ये अगस्त में भी कंडक्ट हो सकती है। दोस्तों, नॉर्मल टाइम में नीट की एग्जाम कंडक्ट होने के बाद रिजल्ट और काउंसलिंग में चार महीने का समय लगता है एडमिशन के लिए, लेकिन ऐसी कंडीशन में दो महीने का समय तो लगता ही है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि नीट की एग्जाम पूर्णतः आने वाले टाइम की सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। फिर भी आप ये मानकर चलो कि ये जुलाई लास्ट वीक या फिर अगस्त फर्स्ट वीक में कंडक्ट हो सकता है। तो दोस्तों, इस मेडिकल फील्ड में आठ साल से जो मेरा अनुभव रहा है वो इसी अनुभव के आधार पर मैं ये आपको बता रहा हूँ। ये इतना ज़रूर मानता हूँ कि जो मेरा प्रेडिक्शन होता है वो तकरीबन सही ही रहता है। अभी सारे बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि नीट के एग्जाम अगस्त में होगी, जो मैंने तीन वीक पहले ही बता दिया था। तो दोस्तों, NEET 2020 के एग्जाम के लिए अभी आपके पास नब्बे दिन का टाइम बचा है। बिना टेंशन के स्टडी करो, आप अवश्य ही सफल होंगे और एक दिन आप अवश्य ही गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेंगे, वो भी इसी साल। तो दोस्तों, मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, इसी आशा के साथ में कि आप बहुत ही अच्छी तरह से मेहनत करोगे, बहुत ही अच्छी तरीके से तैयारी करोगे और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेंगे। तो नई अपडेट जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।